Friends, welcome my channel sports and defence army. दोस्तों, आज मैं आपके लिए ASSAM RIFLES की एक गुड न्यूज़ भी लाया हूँ। और दोस्तों, आज मैं आपको एक नई इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ ASSAM RIFLES के ऊपर। दोस्तों, आपने इससे पहले ASSAM RIFLES के फ़िज़िकल के ऊपर मेरी दो वीडियोस देखी होंगी। आज तीसरा वीडियो मैं बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मेरे को पिछली वीडियोस में भी कमेंट्स आए थे कि दोस्तों कि सर हमें इसके फ़िज़िकल के बारे में बताइए कि वहाँ पे कैसा है, वहाँ पे हमारे कौन से सेंटर पे मतलब क्या कैसी RUNNING होती है, क्या BATCH है, और सर हमारा सेंटर कैसा होता है सर। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख ही रहे होंगे ASSAM RIFLES RUNNING details. तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूँ, बहुत मेरे भाई लोग कमेंट कर रहे हैं कि सर भर्ती कब आएगी। तो दोस्तों मैं बता दूँ, भर्ती की तैयारियाँ शुरू हो, हो चुकी हैं। और दोस्तों जहाँ तक भर्ती मतलब इस साल तो दोस्तों ये साल ख़त्म होने से रहा, तो दोस्तों आपकी भर्ती मार्च और अप्रैल इन दोनों महीनों के बीच में हो सकती है दोस्तों। ये दोस्तों एकदम करेक्ट इन्फॉर्मेशन है, कोई इसमें कोई फेक न्यूज़ भी नहीं है ये। और आपने अगर डीजीआर में भी कॉल किया होगा तो वहाँ भी आपको ये बात बोल रहे होंगे। दोस्तों मैं बता दूँ, अभी दो साल इसको होने वाले हैं और कोई भी भर्ती नहीं हुई है इसमें, इसीलिए इसकी भर्ती मार्च से अप्रैल के बीच में स्टार्ट हो जाएगी। तो दोस्तों अपनी प्रैक्टिस जारी रखें और दोस्तों कभी भी भर्ती की वेट ना करें दोस्तों, अपनी तैयारी रखें, क्योंकि भर्ती तो दोस्तों आनी ही आनी है। जि, जिसकी तैयारी होगी वही दोस्तों इसमें अपना अब अपने पैर जमाएगा। अब तो चलिए दोस्तों अपने पॉइंट पे आते हैं। सबसे दोस्तों ASSAM RIFLES की जो RUNNING डिटेल आज दोस्तों मैं दे रहा हूँ कि इसमें RUNNING में मतलब फिजिकल में है क्या, प्रोसेस क्या है पहले। तो सबसे पहले दोस्तों आपकी पाँच किलोमीटर एंड्योरेंस रन होगी दोस्तों। पाँच किलोमीटर एंड्योरेंस रन होगी जिसमें आपको टाइम 24 मिनट मिलेगा, मतलब 24 मिनट आपको पूरा पूरा देंगे दोस्तों। ऐसा नहीं है कि आपको 15 मिनट दे दिया या 20 मिनट दे दिया या टाइम ही नहीं दिया आपको, ऐसा नहीं है, 24 मिनट देंगे। अब सेकंड पॉइंट दोस्तों आपका फिजिकल सेंटर। दोस्तों मैं बता दूं इसके जो फिजिकल सेंटर हैं वो छः हैं और ये छः के छः आसाम में ही है दोस्तों। जो पहला है दोस्तों वो आपका लोखरा है, दूसरा जोरहाट, तीसरा दीपू, नागालैंड, सिलचर और लास्ट है दोस्तों आपका शिलोंग। अब दोस्तों आपने जिस भी ट्रेड में भरा होगा आपको कोई सा भी सेंटर मिल सकता है। ऐसा नहीं है कि या तो राइफलमैन वालों को लोखरा मिलेगा, क्लर्क वालों को जोरहाट मिलेगा, वारंट ऑफिसर वालों को दीपू मिलेगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। सारे मिक्स होते हैं दोस्तों, सारे मिक्स ट्रेड होते हैं इसमें और आपको कोई भी सेंटर मिल सकता है, चाहे आप किसी भी ट्रेड्स में आपने भरा हो आपको कोई भी सेंटर मिल जाएगा दोस्तों। अब जो सबसे मेन पॉइंट है दोस्तों कि किस सेंटर पे कैसा TRACK है, सबसे मेन पॉइंट, मेरे जो नए दोस्त जो जा रहे हैं, मेरे जो नए भाई इस बार भर्ती होने जा रहे हैं, उनको ये बात पता ही नहीं होगी कि वो जिस सेंटर पे भर्ती देने जा रहे हैं वहाँ पे TRACK कैसा है। अब दोस्तों आपने यहाँ पे प्रैक्टिस करी है ग्राउंड पे और वहाँ पे आपको रोड मिल जाए, तो दोस्तों आपको वहाँ पे दिक्कत आएगी ना, आपको पैर पैर जमाने में आपको दिक्कत लगेगी। तो दोस्तों मैं बता दूँ, मैं आपको सभी सेंटर के बारे में अच्छे से बताता हूँ दोस्तों। जो लोखरा है दोस्तों, लोखरा ये आपके तेज़पुर के पास में है। यहाँ पे मेरे ख्याल से सिक्स ASSAM RIFLES है। तो दोस्तों लोखरा जो सेंटर है वहाँ पे आपका ग्राउंड है दोस्तों, ढाई किलोमीटर का वो एक वो एक ग्राउंड है जिसके आपको दो चक्कर मारने होते हैं दोस्तों लोखरा सेंटर पे। दोस्तों मैं बता दूँ सेंटर, लोखरा सेंटर भी बहुत बढ़िया सेंटर है दोस्तों। आपको ढाई किलोमीटर के दो राउंड लगाने होते हैं इसमें। आपको पर राउंड पे एक टोकन मिलता है जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि आपने ढाई किलोमीटर का एक चक्कर मार दिया है। और दूसरा दोस्तों आपका ढाई किलोमीटर में मतलब पाँच किलोमीटर होता है और आपको ढाई किलोमीटर के दो राउंड लगाने दोस्तों। ये लोकरा में दोस्तों, ठीक है। दूसरा है आपका दोस्तों जोरात। जोरात में दोस्तों 700 मीटर का एक चक्कर है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, याद रखना 700 मीटर का एक चक्कर है। और दोस्तों जो 700 मीटर का जो TRACK है वो पूरा रोड का है दोस्तों, एकदम गोल सा एक रोड है। जोरात में 700 मीटर का TRACK है, इसमें आपको इसके आठ चक्कर दोस्तों, जी हाँ जोरात सेंटर में 700 मीटर के दोस्तों उसमें आपको आठ चक्कर मारने होंगे। पिछली बार दोस्तों मेरा भी सेंटर जोरात ही था, जो कि मैं क्लर्क की भर्ती देने गया था, तो मेरा भी सेंटर जोरात ही था दोस्तों। इसमें आपको 700 मीटर के आठ चक्कर मारने होते हैं और पर राउंड आपको एक टोकन दिया जाता है। तीसरा है आपका दीपू। अब आप दोस्तों इसका नाम ध्यान से सुनना, ये है दीपू सेंटर। दोस्तों सबसे हार्ड सेंटर इसको वहाँ पे बोला जाता है। मेरे भाई जिन्होंने भी यहाँ पे पहले भर्ती मारी होगी या फिर किसी से सुना होगा तो दीपू सेंटर में ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे फेल होते हैं। क्यों होते हैं दोस्तों? ये पूरा हिली एरिया है। यहाँ का जो आप जहाँ इस पे जो की RUNNING होती है वो ढाई किलोमीटर की दो राउंड में होती है, लेकिन पूरा जो ढाई किलोमीटर का जो राउंड है दोस्तों पूरा एकदम पहाड़ी क्षेत्र है ये। आपको एकदम ढलान में जाना है, फिर ऊपर आना है, एकदम मतलब अप डाउन अप डाउन होते रहना है। तो दोस्तों जिस भी भाई का यहाँ पे सेंटर पड़ेगा वो पहले मैं बता दूँ आपको अपनी RUNNING बढ़िया कर लें, क्योंकि दोस्तों यहाँ ये सेंटर आपका किसी का भी यहाँ पे पड़ सकता है, ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि मेरा सेंटर नहीं पड़ सकता। इसीलिए अपनी RUNNING बना के रखें दोस्तों। यहाँ पे दोनों जो कि बंदों का RUNNING 18 मिनट 19 मिनट की टाइमिंग आती है अपने अपने मतलब स्टेट्स में, यहाँ पे जाएँगे तो उनकी टाइमिंग यहाँ पे 21 मिनट या 22 मिनट लगेगी दोस्तों, ठीक है दोस्तों। इसीलिए अपना जो फिजिकल है दोस्तों वो एक नंबर का बना के रखें। कम से कम आपकी यहाँ पे टाइमिंग 18 मिनट 19 मिनट 20 मिनट यहाँ तक तो आनी चाहिए दोस्तों। जिन भाइयों का दीपू सेंटर पड़ेगा वो बिल्कुल हल्के में ना लेना कि दीपू सेंटर पर RUNNING निकालेंगे, बिल्कुल ही दोस्तों। अपना खुद का एक्सपीरियंस, अपने दोस्त का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ दोस्तों, वो फेल हुआ था इसी कारण क्योंकि उसने हल्के में लिया था। दीपू सेंटर एक सबसे हार्डेस्ट सेंटर माना जाता है ASSAM RIFLES का।
आपका आ जाता है नागालैंड, सिलचर और शिलोंग। दोस्तों शिलोंग भी हिली एरिया है, लेकिन उतना भी हिली एरिया नहीं है जितना दीपू है। शिलोंग में भी दोस्तों आपको वही है, ढाई किलोमीटर के दो राउंड लगाने होते हैं। सिलचर में भी दोस्तों आपको ढाई किलोमीटर के दो राउंड लगाने होते हैं और नागालैंड में भी दोस्तों यही है। हालांकि दीपू, नागालैंड, सिलचर और शिलोंग ये चारों के चारों हिली एरिया है दोस्तों। पहले बता दूं एकदम हिल एरिया है, इसमें आपको बिल्कुल भी ये नहीं सोचना कि प्लेन है दौड़ जाएंगे। लोकरा और जोरहाट दोनों प्लेन एरिया है दोस्तों, यहाँ पे आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, एकदम आपको लगेगा ही नहीं कि हम असम में दौड़ रहे हैं। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों बात आती है BATCH की, कि दोस्तों BATCH की कितने का बनता है, एक बार में कितने बंदे छोड़ते हैं। दोस्तों मैं बता दूं BATCH सिर्फ डेढ़ सौ से दो सौ का होता है, दो सौ के ऊपर बंदे नहीं छोड़े जाते हैं। हालांकि मैं बता दूं दो सौ भी नहीं छोड़े जाते हैं, डेढ़ सौ के बंदे बनाते हैं, लेकिन कभी-कभी जब अगर बच्चा ज़्यादा आए हैं वहाँ पे तो दो सौ का ग्रुप तक बनता है बस। TRACK में मैंने आपको बता रखा था तो TRACK आपका रोड मिलेगा, आपको ग्राउंड मिलेगा और हिल मिलेगा, बस दोस्तों यही तीन चीज़ें मिलेंगी आपको वहाँ पे। अब दोस्तों अहम पॉइंट जो है आपका वो है RUNNING प्रैक्टिस। तो दोस्तों RUNNING की प्रैक्टिस ज़रूर करें। पाँच किलोमीटर RUNNING, सब दोस्त लोग बोलते हैं यार ये तो हो जाएगा, आराम से हो जाएगा। मैं बोलूँ दोस्तों कुछ भी नहीं होता, प्रैक्टिस के बिना आप एक किलोमीटर भी दौड़ नहीं सकते। फुली प्रैक्टिस करें पाँच किलोमीटर की, अपना टाइम यहाँ पे गिराएं अच्छा, एटलीस्ट आपका टाइमिंग बीस मिनट के अंदर ही आना चाहिए दोस्तों, या बीस मिनट तक आना चाहिए, तभी आप वहाँ पे अपनी टाइमिंग अच्छे से गिरा सकते हो। क्योंकि दोस्तों जब वहाँ पे डेढ़ सौ बंदे छोड़े जाते हैं तो मैंने भी देखा था कि जब हम हमारी RUNNING स्टार्ट हुई थी, हमारे BATCH में डेढ़ डेढ़ सौ लड़के ही थे, और जब हमारी वहाँ पे RUNNING स्टार्ट हुई थी तो दोस्तों बहुत से दोस्त मेरे ऐसे थे जो कि दो और तीन किलोमीटर आगे जाने के बाद वहाँ पे रुक गए थे, या फिर कि, किसी को पेट में दर्द हो गया था, या फिर किसी के पाँव पाँव एकदम दर्द करने लगे थे, हाथ भर गए थे। तो दोस्तों इसीलिए मैं आपको ये कह रहा हूँ कि प्रैक्टिस RUNNING की बहुत बढ़िया करें। प्रैक्टिस के साथ-साथ आप ये भी ध्यान रखें कि आपका जो टाइमिंग है वो बढ़िया जा रहा हो, अच्छा जा रहा हो। क्योंकि दोस्तों अगर आपको सेंटर में से कोई भी आपका अगर कोई भी सेंटर मिलता है आपको, और हो सके अगर आपको लोखरा मिल जाए, जोरहाट मिल जाए, तो दोस्तों यहाँ पर तो मतलब जो RUNNING है वो आप आराम से क्लियर कर दोगे, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होगा। लेकिन दीपू, नागालैंड, सिलचर और शिलोंग अगर मिलता है दोस्तों तो प्रैक्टिस बहुत तगड़ी चाहिए इसके लिए। विदाउट प्रैक्टिस दोस्तों कोई इसमें RUNNING ऐसे क्लियर नहीं कर सकता। बहुत बंदे बोलते हैं यार कि चलो पाँच किलोमीटर है चले जाएंगे, दौड़ लेंगे, कर लेंगे। दोस्तों ऐसा नहीं है। पहले ही बता दूं, आसाम का जो मगर जो पहले मेरे जो भाई जो इस बार जिन्होंने पिछली बार भर्ती दी है उन्हें तो सब कुछ पता चल ही गया होगा, लेकिन जो मेरा भाई पहली बार जा रहा है, ये वीडियो खासकर उन भाइयों के लिए जो कि वहाँ पे पहली बार जा रहे हैं, तो मैं पहले बता दूँ अपनी RUNNING अच्छे से बना के रखें। ASSAM RIFLES पूरा टाइमिंग देता है दोस्तों, चौबीस मिनट देता है। लेकिन हाँ दोस्तों आपको यहाँ पे अगर आप रेस क्लियर करनी है तो प्रैक्टिस आपको यहाँ पे चाहिए।
ये तो दोस्तों आपका हो गया पीईटी। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो भाई मेरे वहाँ पे इस बार जाएंगे तो दोस्तों मेरे ख्याल से मार्च से अप्रैल के बीच में आप लोग का ये चालू हो जाएगा दोस्तों। तो आपके जो फिज़िकल हैं वो भी मतलब मार्च अप्रैल और मई में आपके फ़िज़िकल होने की संभावना है दोस्तों। तो दोस्तों अच्छे से प्रैक्टिस करें, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं आपको ऐसी डिटेल्स दूंगा जो इससे पहले आपने यूट्यूब पे कभी नहीं देखी होगी। आपको बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए मिलेगी, लेकिन मैं जो आपको पूरा एकदम जो एकदम पूरी एकदम प्रोसेस की जानकारी देता हूँ दोस्तों कि वहाँ पे असल में क्या होता है, किस सेंटर पे कितने बंदे पकड़े जाते हैं, वहाँ सेंटर कैसा है, लोखरा है मतलब वहाँ पे रोड है, ग्राउंड है, क्या है, फुल्ली एकदम इन्फॉर्मेशन देता हूँ, एकदम ब्रीफली, कोई आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ। इसके बाद की जो वीडियो होगी वो दोस्तों मेरी होगी कि आसाम जाने के लिए दोस्तों, आसाम पहुंचने के लिए मतलब हम किस कहाँ कौन सी ट्रेन पकड़ें, कहाँ पे उतरें, चाहे आप किसी भी स्टेट से हो दोस्तों, आसाम आने के लिए ठहरने के लिए जगह और कोई भी सेंटर आपका हो वहाँ में आसपास आपका मतलब रहने के लिए जगह कैसी है, वहाँ तक हम कैसे पहुँचे, कौन सी बस कौन सी ट्रेन मिलेगी, अगली वीडियो में ये होगा दोस्तों। फिर दोस्तों जो मेरी इसके बाद की जो एक और वीडियो होगी वो होगी रिटर्न के ऊपर कि आपके दोस्तों रिटर्न में कैसे क्वेश्चन आते हैं, आपके मतलब रिटर्न के लिए कितना टाइमिंग मिलता है, कैसा वहाँ पे रिटर्न होता है, क्या व्यवस्था होती है रिटर्न की, मैं ये सारी जानकारी दूंगा। ओके दोस्तों, ओके दोस्तों, जय हिंद। प्रैक्टिस करते रहें और दोस्तों मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं अपना पूरा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर सकूं। ओके दोस्तों, thanks.